हाई आप सब का बहुत बहुत स्वागत है आपके प्यारे से यूट्यूब चानल पर और इस छोटे से सेशन में जिसमें हम एक बहुत इंपोर्टेंट बात जो है यहाँ पर डिसकस करने वाले हैं और यह बात जो है आज के टाइम पर जिनके पास फोन है उन सब के लिए रिचार्ज के वो किसी काम का कहिए तो आपका नहीं है ठीक है और यही जो आप मन्त ली या फिर कह sudah पैक या फिर तीन मंत वाला छे मंत वाला एक साल वाला जो अपना रिचार्ज कराते हैं वह आथी कुसे 003 जूलाई से आपका थोड़ा सा मेहंगा होने वाला है अगर आपके पास जीयो का connection है और most probably अपने भारत में 2016 से 40 से 42 परसेंट जो जनसंख्या है अपने जो फोन यूज करते हैं उनके पास जीयो के ही connection है क्योंकि एक कहिए रेविल्यूशन सा आया था 2016 में बात करें उसके बारे में बाकी एटल और वोडा फोन हो गया अभी में तो साम है वो बढ़ने वाले हैं और जीयो ने अनाउंस किया है ठीक है रिलाइंस की जो यह पैरेंट का रिलाइंस की जो यह company है जीयो तो 2016 में जो ग्रहाकों को लुभाने के लिए और सम्हाव इसने अपना जो मार्किट बेस है वह बहुत अच्छी सोच से बहुत अच्छी स् अच्छा क्योंकि वोड़ाफोन हो गया एटल हो गया और स्पेशली वोड़ाफोन के अगर में बात करूं काफी महेंगा हुआ करता था उन्होंने बिलकुल अपना ऐसे कहते ना कि मोनोपली से चला रखी थी और इतने महें रिचार्ज और मजबूरन करने पड़ते थे हम स देखें कि वोड़ाफोन हो गया या फिर आइडिया हो गया या तो इनको मर्ज होना पड़ है या इनके पास करज इतना जादा है और सब्सक्राइंita सम्हाओ इनको भी अपने दाम जो है वह बहुत जादा कम करने पड़े उसी बेसलाइन पर इनको आना पड़ा जिस बेसलाइन पर आपका जीयो जो है वह आज के टाइम पर चल रहा है या फिर आपका देखो तब उन्होंने फ्री दिया था बहुत सारे आपके यूजर्स जीय अपनी तरफ से अब हम जो है आपका जो एक ऐवरेज रिवेन्यू पर यूजर्स आता है हमारा अब हम उसको बढ़ाना चाहते हैं यानि कि आपको थोड़ी से एक्स्टर चार्ज देने पड़ेंगे एक्स्टर टैरिफ देने पड़ेंगे इन्होंने अपने टैरिफ को से 4G आया 4G से 5G आया तो 5G के अंदर और जादा इन्वेशन लाने के लिए सेक्टर के अंदर उस पे और जादा इन्वेस्ट करने के लिए हमको इस रिवेन्यू को थोड़ा अपना बढ़ाना पड़ेगा ठीक है यूजर से थोड़ा हमें एक्स्रा जो है चार्ज करना में जो आपका पर एवरेज जो रिवेन्यू एक यूजर से आता है 181 के आसपास है वो पूरी दुनिया में बच्चा जहां जहां भी आपके यूजर से या फिर एक तरह से कहिए कंपैरिजन करें तो सबसे कम अपने भारत में उसी को बढ़ाने की अब जो है वो बात जो है कर रहे हैं रिलाइंस जीयो जो है उसको आकाश अमबानी संभालते हैं रिलाइंस की आप कि यह तो टेलीकॉम कंपनी ही है अब इसमें देखते हैं बच्चा कि क्या क्या चेंज आए हैं आपके लिए क्या जरूरी है आप कॉमेंट करके बताना कि आप कॉन सा ब्लैन जो है अगर आपके पास जीओ है कौन सा प्लैन आफ फोलो करते हो इन में से ठीक है तो नए जो टैरिफ प्लैन है वो इन्होंने बताए हैं कि अब रिलाइंस जीओ जो इन्फो कॉम है वो अपने टैरिफ प्लान को लॉंच कर रहे हैं और सारे प्लैन जो है इनके साड़े 12% से अब वो आपका जुलाई 3 से आ जाएगी तो सबसे पहले तो यहाँ पर एक काम करिए बचा जिनका रिचार्ज आपका खतम हो गया है यह सोच रहे हैं कि अगले महिने करेंगे या 3-4 दिन रुक जाते हैं मेरी तरह के ठीक है तो वो 3 जुलाई से पहले पहले अपने रिचार्ज को एक तो यहाँ पर कर ले ठीक है क्योंकि उसके बाद आपको काफी एक्स्रा चार्ज देना पड़ेगा देखेंगे कीमते क्या हुई है जियो का जो सबसे सस्ता बेस प्लान अभी 155 रुपे का है न वो अब से 189 रुपीज का हो जाएगा ठीक है वो अब से कितना हो जाए वो 189 का होगा और देखिए और कौन कौन से है एक इनका 209 का प्लान होता था बचा 1GB 209 रुपे वाला प्लान अब आपका 249 पूरे 40 रुपे जादा आपको देने पड़ेंगे 1.5 GB वाला जो 249 मैंने कहीं बार अपना कराया है रिचार्ज वो अब बचा 299 रुपे का होग दो महीने वाला दो 2GB पर डे का प्लान हुआ करता था 533 का उसके लिए 639 देने पड़ेंगे 2.5 GB प्रती दिन वाले 28 दिनों वाले प्लान में 399 रुपे में जो आपका मिल रहा था उसमें अब आपको 399 का भूगतान करना पड़ेगा तो यह आपके सारे नए आपको इंग्लिश में है जिनको भी पढ़ना है थर्स्टे को इन्होंने अनॉंसमेंट करी थी अकाश अंबानी के द्वारा थिक है कि हम जो 5G सेक्टर है उसके अंदर और इन्नोवेशन लाने के लिए और बहतर आप सभी को सर्विसीज प्रोवाइड करने के लिए क्यूं जाते हैं अब उसको लोटाने के लिए इनको सम्हाओ ग्रहकों से पैसे जो है वो थोड़े से बढ़ाए हैं इन्होंने बोला भी है एवन कि हमारे देश के अंदर जो आपका पर यूजर रिवेन्यू हम लेते हैं यह 181 रुपे के आसपास यह एफ्रीका की जो कंट्रीज ह हैं उनसे भी कम हैं वहाँ पर 300 रुपे के आसपास है और एकनोमिकली हम एफ्रीका की सारी कंट्रीज से बहुत जादा उपर है तो हमें अपने ग्रहकों की कहिए तो सम्हाओ जेब थोड़ी सी धीली करनी पड़ेगी ताकि हम इस टेलिकॉम सेक्टर के अंदर एक से 25 परसंट आपका इन्हों ने अब बढ़ा दिया गया है और यहां पर देखें ध्यान रखें दन्यू हाई विल नोट अप्लाइट टुदा एक्जिस्टिंग यूजर्स ठीक है तेलिकॉन कंपनी अनॉंस देट जियो भारत जियो फोन यूजर विल कॉंटिनु टू यहां पर बच्चा कुछ आपके प्लैंजा आप कॉमेंट करके बता सकते हैं कि आपके पास कौन सा प्लैंन है देप्लैन विद ए लोंगर वैलिटी पीरियर ऑबजव दा हाइस्ट हाइक देखें दा एन्वर पैकेज प्राइज एक तीन हजार रुपे विल भीनाव आपका 3600 रुपे बच्चा ठीक है which means that an amount of 600 will be brunt in the pocket of the customer वही वाली बात है while on the other hand the smallest price hike 34 रुपीज वाला बच्चा sorry hike is 34 for its cheapest plan at 155 जो कि अब आपका 202 दिन के लिए हुआ करता था ठीक है अब यहां पर देखो monthly plan अगर आपके है existing plan यह सारे आपके बढ़ा दिये गए हैं जिनमें आपको data pack भी मिलता था यह validity है और यह इनके अब आपके नए price है ठीक है दो मन्त का आपका plan यहां पर हुआ करता था three months वाला मेरा mostly यह वाला plan हुआ करता था 666 वाला mostly plan जो हुआ करता था तो बच्चा यह 84 days का होता था और अब इसके लिए 666 की जगह मुझे 800 रुपे करने पड़ेंगे अगर मैं इसके लिए जाते हूं तो यहां पर सबसे जादा कर्ज उन्हीं के ऊपर है सबसे जादा बच्चा खुशी उन्हीं को हो रही है कि चलो जीयों ने बढ़ा दिया अब उसके एकदम बाद यह लोग भी अपना प्राइज जो है वो बढ़ाने वाले मतलब एटल सर्विस प्रोवाइडर जो है और आपका वी यान की वोड़ा फोन और आइडिया क्योंकि सबसे बड़ा जटका 2016 में जब जीयों लॉंच हुआ था न वह इन्हीं को लगा था इन्हीं की बिना मतलब की जो उन्होंने दरे लगा रखी थी बिना मतलब के प्राइजी जो आपका इन्होंने लगा रखे थे उन पर नकेल कसी गई थी और बहुत सारी कंपनियां तो आपकी सर्विस प्रोवाइडर बंद ही हो गए ये किसी तरह आपके चल रहे हैं तो ये थी आपकी पूरी जानकारी इसको लेकर कि ज अच्छे काम के लिए अच्छे इन्नोवेशन की टेक्निकली क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारी इलाके हैं आज फाइवजी आने के बाद भी वहाँ पर आपका सर्विस नहीं पहुच पा रही है वहाँ पर आपका इंटरनेट नहीं पहुच पा रहा है तो देखत से comment करके बताइए कि आपके कौन-कौन से plan आप कराया करते थे monthly, two month, three month या फिर आपका yearly plan and उसमें आपका कितना इजाफाब हो गया है, कितने पैसे आपको extra मांगने पड़ेंगे मम्मी पावा से comment करके बताइए and please subscribe our channel, thank you so much everyone, कोई भी update अगर इस पर आती है, तो आप सब को हम जरूर बताएंगे